जी अस्सलाम वालेकुम। coordination एंड कंट्रोल में हम जो है Neurons को देखेंगे। Chapter 17 coordination and control. Neurons जो होती हैं बेसिकली ये स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होती हैं नर्वस सिस्टम की, और लेकिन कुछ दूसरे सेल्स भी प्रेजेंट होते हैं हायर एनिमल्स के अंदर। जिस तरह से अब हमारे पास ह्यूमंस की अगर हम बात करते हैं तो इनके अंदर न्यूरोग्लिया प्रेजेंट होंगे और ये जो न्यूरोग्लिया है इनको ग्लियल सेल भी कहते हैं, ठीक है। अब इनका फंक्शन क्या होगा, एक तो ये जो है तकरीबन आधा नर्वस सिस्टम बनाते हैं और ये प्रोटेक्ट करते हैं, मेंटेन करते हैं नर्वस सिस्टम को और माइलिन शीथ बनाते हैं for the protection. Myelin sheath जो है ये बेसिकली प्रोटीन और फैटी एसिड्स से मिलकर बनी होगी और ये एक प्रोटेक्टिव लेयर होती है अराउंड Neurons के। और इसका बेसिकली क्या फ़ायदा होता है कि जो नर्व इम्पल्स ट्रांसमिट होती है वो बहुत क्विकली होती है, ठीक है, एफिशिएंटली होती है, स्पीड अप तरीके से होती है। और अगर ये जो माइलिन शीथ है ये अगर डैमेज हो जाती है तो जो इम्पल्सेस का प्रोसेस है वो स्लो डाउन हो जाएगा। इतनी आसानी से या इतनी तेज़ी से जो है वो नर्व इम्पल्स कंडक्ट नहीं होगी, ट्रांसमिट नहीं होगी। नेक्स्ट हम आते हैं स्ट्रक्चर ऑफ Neurons की तरफ। तो Neurons का जो स्ट्रक्चर है इसमें दो चीज़ें आपके पास नज़र आती हैं आपको इसमें, एक तो सेल बॉडी है और दूसरा जो है वो दूसरा आपको नज़र आते हैं फाइबर्स। अब फाइबर्स में एक डेंड्राइट्स होते हैं और एक एक्सॉन्स होते हैं, ठीक है। तो सेल बॉडी में जो है बेसिकली आप देखते हैं सेल बॉडी एक मेन न्यूट्रिशनल पार्ट है, ठीक है, जिसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है और न्यूक्लियस किस चीज़ में हिस्सा लेता है, बायोसिंथेसिस करवाता है मटेरियल्स की, ठीक है, जो कि नेसेसरी होते हैं फॉर ग्रोथ, और मेंटेनेंस करता है Neurons की, ठीक है। अब इसमें आप देखेंगे कि जो मेन पार्ट मैंने आपको बताया कि वो न्यूक्लियस है, ठीक है, क्या करवा रहा है वो, बायोसिंथेसिस करवा रहा है, प्रोटीन्स की बायोसिंथेसिस करवा रहा है। अब इसमें राइबोसोम्स, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और गोल्जी अपरेटस, ये जो है ये एक दूसरे के साथ एसोसिएट होते हैं, ठीक है। और इनकी कौन सी कैसी जो है वो अपीयरेंस होती है, वो ग्रैन्यूलर, ठीक है, ग्रैनुलर इनकी अपीयरेंस होती है और उसकी वजह से जो है वो नीज़ल्स ग्रैन्यूल्स हम इनको कहते हैं। बेसिकली जो नीज़ल था फ्रांस नीज़ल, ये एक साइंटिस्ट था, ठीक है।
और इसके नाम पे ही जो है इसको हम क्या कहते हैं, इसने ये चीज़ दरियाफ़्त की थी तो उसको हम क्या कहते हैं, नीज़ल्स ग्रैन्यूल्स कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपके पास जो है <clears throat> इम्पॉर्टेंट और मेन पॉइंट कि अगर आपके पास जो है ये सेल बॉडी है, ठीक है, ये क्या है, सेल बॉडी, और यहाँ इसके ऊपर क्या है, डेंड्राइट्स प्रेजेंट है, ठीक है। अब यहाँ पे जो माइलिन शीथ है, ठीक है, ये सारी साथ में यहाँ मसल्स होते हैं या इफेक्टर्स होते हैं। अब इसका जो ये वाला पार्ट है, ठीक है, इसका ये वाला पार्ट अगर डैमेज हो जाता है और ये वाला जो इसका पार्ट है जिसको हम सेल बॉडी कहते हैं, ये अगर इंटैक्ट रहता है, ठीक है, ये डैमेज नहीं होता, तो ये इसके पास ये एबिलिटी होती है कि ये दोबारा से रीजनरेट करवा लेता है डेंड्राइट्स को और इसके साथ साथ एक्सॉन्स को भी ये क्या करवा लेता है, रीजनरेट कर लेता है। अब Neurons जो हैं जब एक बार मेच्योर हो जाते हैं तो वो फर्दर डिवाइड नहीं करते। अब दूसरी बात, सेल बॉडी के बाद हमारे पास आ जाता है न्यूरल फाइबर्स आ जाते हैं। न्यूरल फाइबर्स कौन से होते हैं, एक डेंड्राइट्स हो गए, ठीक है, और दूसरे क्या हो गए, एक्सॉन्स। दो तरह के होंगे। अब डेंड्राइट्स जो होते हैं वो क्या होते हैं, जो कि कैरी करते हैं नर्व इम्पल्स को, ठीक है, towards the cell body, cell body की तरफ लेके जाते हैं, उनको हम डेंड्राइट्स कहते हैं, ठीक है। और अगर एक जो है वो डेंड्रो एक फाइबर होगा तो उसको हम डेंड्रॉन बोलेंगे, और अगर जो है वो ज़्यादा फाइबर्स होंगे तो उनको हम डेंड्राइट्स बोलेंगे। अब आपके पास एक्सॉन आ जाता है। आपने एक्सॉन को देखना है कि जो डेंड्राइट था वो सेल बॉडी की तरफ नर्व इम्पल्स को लेके जा रहा था, और एक्सॉन जो है ये नर्व इम्पल्स को कंडक्ट करेगा away from the cell body, ठीक है, जो लेके दूर जाएगा उससे, ठीक है, रिस्पॉन्स जो है उसको आप क्या कहते हो, एक्सॉन कहते हो। एक्सोप्लाज्म, ठीक है, ये एक्सॉन के अंदर जो साइटोप्लाज्म होगा उसको हम क्या कहते हैं, एक्सोप्लाज्म कहते हैं। उसमें माइक्रोट्यूब्यूल्स हैं, न्यूरोफिब्रिल्स है, माइटोकॉन्ड्रिया है, रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम है, तो ये सारे किसमें प्रेजेंट होंगे, एक्सोप्लाज्म के अंदर, ठीक है। आपने याद रखना है, एमसीक्यू के हवाले से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये आपका यहाँ तक जो टॉपिक है वो हो गया कि व्हाट आर Neurons या Neurons क्या होती हैं, Neurons के बारे में हमने पढ़ा।